Hello everyone, इस वीडियो में बात कर लेते हैं hemisphere properties की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे जो फॉर्मेशन है वो सपोर्ट रेजिस्टेंस की बन रही है और साथ ही आप देखेंगे तो मोमेंटम बहुत सिंपल है, कुछ सपोर्ट रहते हैं, resistance and then the sideways momentum, बस ऐसे ही ऐसे स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो वही आज अपन को कुछ बुलिश मोमेंटम अच्छा देखने को मिला है स्टॉक में। यहाँ पे जो सेलिंग देखने को मिली एग्जैक्ट अपन को ट्रेंड लाइन का हर्डल फेस होते हुए दिखा है और सेलिंग थी वन फिफ्टी नाइन पे और ट्रेंड लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लेवल काम करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो यहाँ भी रिजेक्शन था ट्रेंड लाइन का और यहाँ भी था, यहाँ भी था, तो कंसिस्टेंटली ये ट्रेंड लाइन ऊपर का हर्डल बहुत अच्छा फेस वो बना रही है और जस्ट because इसी वजह से स्टॉक ऊपर वो हर्डल फेस करता है, निकल नहीं पा रहा है। आज भी बहुत मेहनत हुई है बट कहीं ना कहीं आप देखेंगे सेलर्स ने बायर्स को एग्जॉस्ट करके रखा है दिन भर। जो अपने बायर्स रहे हैं वो यहाँ पे अपने बायर्स एक्टिव यहाँ थे वन फोर्टी टू और साइकोलॉजिकल लेवल भी सस्टेन हो गया अपना वन फिफ्टी का यहाँ पे। तो कल के लिए जो लेवल्स रहेंगे अपने, पहला टारगेट स्टॉक का वन फिफ्टी नाइन ही रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि जो आज का हाई है वो कल का हर्डल होगा और साथ ही साथ यहाँ ट्रेंड लाइन का हर्डल है। तो जो भी मोमेंटम बनेगा वन सिक्सटी के बाद ही बाय करिएगा, सस्टेन हो जाने दीजिए इस लेवल पे। यहाँ सस्टेन हो जाएगा तो फिर टारगेट सही निकलेंगे। तो यहाँ पे आपका जो ऊपर की दिशा में पहला टारगेट वन फिफ्टी नाइन रहेगा और फिर इसी दिशा में अपना टारगेट मान लीजिए one sixty five, one sixty five के बाद स्टॉक सही चलेगा और फिर नेक्स्ट टारगेट अपना वन सेवेंटी फाइव तक, because one seventy five एक साइकोलॉजिकल लेवल है। और इसी तरह फिर ऊपर की दिशा में one eighty two, one eighty four ऐसे ऐसे करके स्टॉक ऊपर जाएगा। पाँच से सात पॉइंट बढ़ाते रहिए, आपको मोमेंटम ईजी दिखने को मिल जाएगा। सपोर्ट की बात करें कि स्टॉक अगर फॉल करता है बाय एनी मीन्स, आप देखेंगे आज वॉलेटिलिटी काफ़ी देखने को मिली है। निफ्टी में ऑल टाइम हाई फिर से बनाया, साथ ही साथ रिवर्सल्स भी बने रहे दिन भर कहीं ना कहीं, बट ठीक रहा आज निफ्टी का। तो यहाँ पे आप देखेंगे पहला सपोर्ट अगर यहाँ से फॉल करता है तो बनता है वन फिफ्टी पे, साइकोलॉजिकल लेवल है। तो यहाँ सब आप देखेंगे सपोर्ट बनेगा तो बायर्स बहुत एक्टिव रहेंगे। दूसरा इसी दिशा में सपोर्ट बनेगा, वो बनेगा वन फोर्टी सेवन पे, छोटा सपोर्ट होगा बट कारगर रहेगा। तीसरा सपोर्ट इसी दिशा में फिर रहेगा यहाँ पे वन फोर्टी फाइव का। तो ऐसे कुछ नीचे की दिशा में अगर स्टॉक आता है तो ये दो से तीन सपोर्ट हैं, वैसे तो नहीं आना चाहिए। और अगर यहाँ से मोमेंटम पकड़ता है तो ऊपर निकलेगा। अब यहाँ एक चीज़ और नोटिस करनी है, नो डाउट स्टॉक फिर से चले कल वन फिफ्टी नाइन आपको अचीव भी हो जाए, यहाँ पे वन फिफ्टी नाइन आपके अचीवमेंट भी आ जाए, बट यहाँ से अगर रिवर्सल आता है, क्योंकि ट्रेंड लाइन का हर्डल आएगा तो फिर रिवर्सल आएगा, तो फिर आपका पहला सपोर्ट यहाँ से वन फिफ्टी फोर रहेगा, दूसरा सपोर्ट फिर गिरेगा तो यहाँ के बाद वन फिफ्टी रहेगा, क्योंकि यहाँ चैनल का हर्डल है। तो यहाँ से अगर रिवर्सल बना रहा है स्टॉक तो कुछ ऐसे ऐसे करके नीचे भी आ सकता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा संभल के रहना है। अगर वन सिक्सटी सस्टेन कर जाता है तो ऊपर पकड़ेगा, सस्टेन नहीं करता है तो साइडवेज होगा एक दो दिन, हमें भी फिर रिवर्सल दिखाए। तो ऐसे चलेगा आपका hemisphere properties आने वाले दिनों में। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर लगा लीजिए, निफ्टी बहुत अनइवन हो रहा है और अनस्टेबिलिटी देखने को मिल सकती है आपको एक दो दिन में। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ मैंने क्लियर करी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.